असलाम लेक्व वेल्कम बेक टो मैं चैनल आज़की इस वीडियो में आपको डिफ्रेंट टाइट्स के एरिंग्स घर पे ली बनाना बहुत इसानी के साथ से खाऊंगी बहुत एजी ट्रिक मैं इस वीडियो में बिताने वाली हूँ जिसमें आप किसी भी कलरकन ट्रास में अपने मैचिंग व्रैसे के साथ एरिंग्स घर पर ही बना सकते हैं तो चलिए मिना टाइम इसके अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट तो चलिए सबसे पहला एरिंग ये ट्रैडि कर लेते हैं ये ब्लैक वाला यहां पर हमने बना कर रखा है इसको किस तरीके से बनाया है वो बता देती हूँ यहां पे रेशम का जो धागा होता है वो ले लिया है और यहां पर कोई भी हाड सा आपने पेपर ले लेना है उसके ऊपर इस तरीके से आपने सरकल शेम में लपेट लेना है यहां पे सबसे पहले हम लोग टसल रेडी करेंगे और टसल आप किसी भी धागे की कर सकते हैं अगर आपको रेशम धागे की नहीं बनानी जो भी आपके पास अवेलेबल है उसकी टसल बना सकते हैं लेकिन एरिंग के लिए अगर आत्रेशन वाल धागी की तरसल बनाइंगे तो बहुत जबरतस बनेंगी बतार दागा बनगी है अब यह बना है उसके बाद इसके बाद इसको रोल करके लोग करेंगे इस तरीके से हम इसको लोग करेंगे तो यह हमारी टेसल हो जाएगी ready आप किसी भी color contrast में ये earrings ready कर सके हैं यहाँ पर black color में मैंने टेसल ready की है आप किसी भी red color में भी कर सकते हैं yellow में भी कर सकते हैं green में भी कर सकते हैं जिस भी color contrast का अगर आपको ready करना है earrings उस color में आप ले सकते हैं उसके बाद यहाँ पर देखें मैंने जो ले ली है हेड़ पिल ले ली है इस टाइब की होती है उसको इस तरीके से इसके इंदर से गुजारेंगे देखें इसके इंदर से इस तरीके से गुजार लेंगे और उसके बाद यह देखें यहाँ पर flower beat end होता है ये और इसको इस तरीके से हम इसके साथ रग देंगे इस सारी चीज़ें आपको कहीं से इजीली अवेलेबल होंगी जहाँ पर आपको इजविल्वी का समान मिल जाएगा वहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको इजीली मिल जाएगी और उसके बाद हम लोग ये देखें एक मोती उपर की तरफ डाल देंगे गोर्डन कलर का उसके बाद यहाँ पर एक और डाल दिया है उपर से जितनी भी एक्ष्रा वायर थी उसको इस तरीके से कट कर दिया है बस थोड़ी सी वायर को रहने दिया उसको इस तरीके से मोड़ेंगे आगे से बिल्कुल इसी भी कटर के साथ उसके बाद आप लोग ने एरिंग हुक ले लेनी है ये भी बहुत इजी ली आपको मिल जाएगी एरिंग हुक का उपर से जो वायर इसको थोड़ी सी खोल दे वे उसके अंदर इस तरीके से इसको लॉक कर देंगे ये देखे हमारा बहुत खुबसूरा सा एरिंग एजी ली बन जाएगा यहाँ पर देखे हमारा फर्स्ट जो एरिंग है वो हो चुका है रेडी और इसको बनाना बिल्कुल भी डिफिकल नहीं था तो यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद हम यह पॉंप उमप वाला एरिंग बनायेंगे इसको कैसे बनाना chodzi नहीं यहाँ पर बहुत असान तरीके से इस एक और उसके बाद हम से करेंगे और इसको थोड़ा से टाइट कर देंगे ताकि यह बिल्कुल चिपक जाए पॉम-पॉम के साथ उसके बाद उपर एक गोल्डर मोती डाल देंगे और एक्स्टा वायर को उपर से कर देंगे अब लेंगे हम लोग एरिन्ग फुक्क यहां पर देखें इसको जाएंगे और लॉक कर देंगे अच्छे से अर हमारा हेरिंग हो जाएंगा ओर रेडि तो बस यह चीज़ी हैं जो आपको लेनी हैं और उसके बाद आप किसी भी स्टायल का अपने घर पर ही किसी भी कलर का रास में बना सकते हैं यह लहाद बहुत इंब लीकज़ बना लेते हैं नेक्स ओड़ा हम ने अर भणनाना है लिए भी हमने ले ली कि पॉम पॉम ब्राउंड कलर में यहाँ पर देखें आई head pin हमने लिए हैं इसके लिए तो यह आई शेव में होती है इसलिए इसको आई head pin कहते हैं उसको आगर से थोड़ा सा मोड़ा है और इस pom-pom के अंदर हमने इसको lock कर दिया है उसके बार earring hook ले ली है और उसको भी खोल के आगे से इसके इसके अंदर इस तरीके से lock कर लिया है ये देखें बहुत खुबसूरत सा हमारा ये भी ये हमने जो पॉम पॉम ली थी इसके पर पहले से ही hook लगी भी थी इसलिए हमने अलग से नहीं लगाई है उसी के अंदर इसको आई head pin को lock किया है चलिए अब यहाँ पर हम next ready कर लेते हैं उसके लिए यह वाद आईरिंग अब हम ready करेंगे इसके लिए हमें क्या चाहिए सबसे पहले हम लोग नहीं यहाँ पर ले लिया head pin और head pin के अंदर हम लोग यह वादा crystal का एक green color का stone डाल देंगे उसके बाद हम लोग यहाँ पर flower and beads डालेंगे इस तरीके से और उसके बाद यहाँ पर हमने एक hole ले लिया है वो इसके उपर इसी wire के उपर लगा लिया है golden color में उसके उपर उपर से जो extra wire है उसको cut करके बाकी को थोटा थोड़ा सा अंदर की तरफ इस तरीके से मोड देंगे मोडने के बाद हम लोग ले लेंगे यहाँ पर earring hook उसका जो lock है वो खोल लेंगे इस तरीके से और इसको इस तरीके से lock कर देंगे इसके साथ और यह भी हमारा बहुत stylish आइरिंग ready हो जाएगा next हम लोगोंने यह वाला आइरिंग बनाना है चो चलिए यह भी बना लेते हैं इसके लिए हमें चाहिए headpin सबसे पहले और उसके बाद हम लोगोंने यह flower and beat ले लिया है किसी भी साइज में भी ले सकते हैं इसी headpin के अंदर से हम इस तरीके से pom-pom को गुजारेंगे यह सारे जो flower and beets है अब दुबारा से flower and beat ले लिया है यह silver color में भी आपको मिल जाते हैं golden color में भी मिल जाते हैं headpin भी आपको silver color में भी मिल जाती है golden में भी मिल जाती है उसके बाद silver color का एक motis के उपर डाल देंगे और extra wire को उपर से cut करके थोड़ी सी को मोड देंगे airing hook भीच में lock करने के लिए तो यह सारी शीज़े आपको golden color में भी मिल जाएंगी silver color में भी मिल जाएंगी airing hook भी आपको silver में भी मिल जाएगी और golden में भी मिल जाएगी तो आप किसी भी जिस भी color contrast का आपको बनाना हो उस तरीके से आप लेके उसको बना सकते हैं यहां पर airing hook ले लिए और उसको इसके अंदर कर देंगे lock तो यह देखे यह भी हमारा बहुत ही खुबसूरत सा airing हो चुका है ready और देख सकते हैं आप लोग किसी भी color contrast में इसको भी आप ready कर सकते हैं चलिए अब हम यहां पर next ready कर लेंगे यह बहुत ही stylish सा airing यहां उसके लिए हमने सबसे पहले ले लिए है headpin ले लिए उसके बाद एक मोती ले लिया है उसको इस तक के अंदर इस तरीके से डाल देंगे और यहां पर उसके बाद हम लोगों ने जो end beat ले लिया है उसके बाद हम लोगों ने यहां पर stone spacer बीट लिया है और उसको इसके अंदर डाल देंगे उसके बाद फिर से हमें एक मोती लालेंगे छोटे size में उसके बाद हमें एक मोती डाल देंगे golden color का छोटा सा उसके बाद हम एक्स्टा वायर को उपर से कर देंगे cut और बाकी की वायर को हलका सा turn करेंगे और airing hook में इसको हमने lock करना है तो airing hook ले लिए है यहां पर golden color में यह भी हमारा बहुत ही खुबसूरा सा airing हो चुका है ready यहां पर आप देख सकते हैं किसी भी color contrast में आप बना सकते हैं next बना लेते हैं यहां पर यह बहुत खुबसूरा सा airing उसके लिए यहां पर silver color की गोल्डन कलर की एक वायर ले ली है जो आपको easily मिल जाती है बहुत ही बारीक साइज में उसमें हम लोग डाल लेंगे यह मोती golden color के छोटे-छोटे मोती डाल लेंगे उतने मोती आपने डाल ले हैं जितना बड़ा आपको airing बनाना है उसी size के हिसाब से आपने डाल लेने हैं यह बहुत ही बारीक सी वायर मिलती है जो आपको बहुत easy available होंगी इसको आप किसी भी तरह किसी भी तरह मोड सकते हैं और easy लिए turn हो जाती है यहाँ पर half हम डालेंगे उसके बाद हम लोग एक बीच में black light का मोती डालेंगे और फिर बाकी के half मोती इसमें डाल लेंगे यहाँ बे देख सकते हैं दोनों तरफ equally आपने मोती डाल ले है यहाँ बे देखें जितने इस तरफ हमने golden डाल लेते उतने ही हमने इस तरफ डाल ले है उसके बाद उसको इस तरीकी से मोड देना है wire को और उपर mode के इस wire को अच्छे से lock कर लेना है और यहां से इसको अच्छे से set कर लेना है दोनों airing कि치ा size आपका same होना चाहिए उसके बाद आपने उपर की बाद जो wire है उसको किसी भी कटर की मदद से अच्छे से mode के lock कर लेना है आप देखें इसको अच्छे से set करके अच्छे से शेप दे देंगे उसके बाद हमने एरिंग हुक ले लेनी है उसका लॉक खोल के इस तरीके से इसके अंदर इसको लॉक कर देना है तो हमारे ये एरिंग भी हो जाएगा बहुती परफेक्टली रेडी इस वीडियो में एरिंग की जितनी भी लेनी है ये एरिंग्स बनाने के लिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से वो नेम नोट कर सकते हैं उसके बाद आप जा कर ले सकते हैं अगर आपको ज़रा भी कन्फूजन होई उसके बाद आप इस तरीके इसके एरिंग्स घर पे बहुत यसानी के साथ किसी भी कले कंट्रास में अपने मैचिंग डैसे के साथ रेडिक कर सकते हैं तो यहां तक वीडियो देखिए लाइक किये बिना बिल्कुल मचाएगा मुझे कमेंड बॉक्स में ज़रूर बताएगा यह मैथड आपको कैसा लगा है कहीं पे ज़रा से भी कन्फीजन हो मुझे से आप पूछ सकते हैं कमेंड बॉक्स में मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूँगी नेक्स अगें बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ फिर फिर हाजर होंगी